जय जिनेन्द्र। स्वागत है आप सभी का हमारे विशेष कार्यक्रम समस्या एक समाधान अनेक। जी हाँ, समस्या एक समाधान अनेक। मैं हूं डॉक्टर Priya Jain,
मैं Dr. Pradeep Jain,
vastu expert, astrologer and distance reiki healer.
आप सभी का हार्दिक स्वागत करते हैं अनंत वर्ल्ड परिवार की तरफ से। अनंत वर्ल्ड विश्व का प्रथम भक्तामर क्लिनिक है जो रोहिणी में स्थापित है। पिछले दस वर्षों पर भक्तामर स्तोत्र पर और रेकी हीलिंग पर हम निरंतर अनुसंधान कर रहे हैं, नई नई बातें आपको सिखा रहे हैं, दुनिया को बता रहे हैं, जिससे इन उपचारों के माध्यम से, इन पवित्र मंत्रों के माध्यम से हमारे जीवन में खुशियां आएं, समृद्धि आए, सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह हो और हम निरंतर प्रगति के पथ पर अग्रसर हों, गतिशील हों। हमारा पूरा प्रयास चक्र विज्ञान हो, आभा मंडल विज्ञान हो, वो न्यूमरिक कोर्स हो, वो क्रिस्टल विज्ञान हो, ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज आपको देने का रहता है। किसी व्यक्ति की पहचान होती है तो व्यक्ति के व्यक्तित्व से होती है और व्यक्ति का व्यक्तित्व कपड़ों से नहीं पहचाना जाता। व्यक्ति का अगर व्यक्तित्व जानना है, किसी व्यक्ति की पहचान करनी है, किसी के बारे में संपूर्ण समझना है, उसके करेक्टर के बारे में, उसके बिहेवियर के बारे में, उसके भूत और भविष्य के बारे में, उसके वर्तमान के बारे में अगर हमें जानना है तो एक ही चीज़ काम आती है, वो है हमारा आभा मंडल। जी हाँ, वो है हमारा ऑरा। ऑरा विज्ञान पर हमने बहुत काम किया कि भक्तामर के मंत्रों के माध्यम से आभा मंडल को कैसे बढ़ाया जाए, अपनी लाइफस्टाइल को खराब करके अपने आभा मंडल को कैसे खत्म किया जाए, कैसे कम किया जाए, कैसे छोटा किया जाए।
आप सब सोच रहे होंगे कि क्या होता है आभा मंडल। आपने देखा होगा कि किसी इंसान के साथ आपको बैठना बहुत अच्छा लगता है। जब उसका फोन कॉल आ जाता है आपको लगता है कि कौन आ रहा है मेरे घर। आप खुशी से चहल चहक उठते हैं, उसके लिए कुछ ना कुछ तैयारी करते हैं। क्यों? क्या वो आपको कुछ देने आ रहा है? नहीं, उसका आभा मंडल आपके लिए पॉजिटिव है। आप उसको प्यार करते हैं, आप उसको चाहते हैं, आप उससे फ्रेंडशिप है अच्छी, तभी उसका आभा मंडल आपको अच्छा लगेगा। तो यही होता है ऑरा एनर्जी फील्ड, जो हम सबका है।
इस काव्य में हम आभा मंडल के बारे में तो, तीर्थंकरों के आभा मंडल के बारे में तो बातें करेंगे ही, लेकिन अगर आप आभा मंडल के बारे में, औरा विज्ञान के बारे में, औरा साइंस के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं कि दूसरों का औरा कैसे देखा जाए, अपना औरा कैसे क्लीन किया जाए, अपने औरा को व्यवस्थित कैसे किया जाए, अपने औरा को एक्सपेंड कैसे किया जाए, अपने औरा को और कैसे बढ़ाया जाए, अपने औरा को गिरोह के नकारात्मक प्रभावों से, वास्तु के दोषों से, नेगेटिव इविल से, बुरी नज़रों से कैसे बचाया जाए, अपने आप को प्रोटेक्ट कैसे किया जाए, ये सब जानना चाहते हैं तो हमारे कोर्स में ज़रूर ज्वाइन करें। आभा मंडल के बारे में बात चल रहे हैं यहाँ, तो इस काव्य में आचार्य मानतुंग स्वामी क्या कहते हैं पहले जानते हैं, समझते हैं, फिर आगे की बातें।
तो आज हम बात कर रहे हैं भक्तामर स्त्रोत के चौंतीसवें नंबर काव्य की। चौंतीस बढ़ते हुआ कर्म है, तीन के बाद चार, थर्टी फोर। तो सबसे पहले हम भक्तामर स्त्रोत के चौंतीसवें नंबर गाथा का उच्चारण सीखते हैं। शुंभत प्रभा वलय भूरि विभा विभोस्ते लोकतै लोकतै दुतिमतान् दुतिमाक्षिपन्ति प्रोददिवाकर निरंतर भूरि संख्या दीप्त्या जय त्यपि निशामपि सोम सौम्या। शुंभत, श के बाद क्या है? म है। शुंभत, शुंभत प्रभा, शुंभत प्रभा वलय वलय भूरि भूरि विभा विभोस्ते लोकतै लोकतै। यहाँ पर देखिए स्वरघात हो रहा है। लोकतै धूतिमतान धूतिमतान धूतिमाक्षिपन्ति। ता के ऊपर बिंदी और बाद में क्या है? ध्या, तो हमें यहाँ पर बिंदी का उच्चारण क्या करना है? न। लोकतै धूतिमतान धूतिमाक्षिपन्ति। प्रोदत, ध धनुष वाला, प्रोधत प्रोधत दिवाकर, प्रोधत दिवाकर निरंतर भूरी संख्या। भ पर बड़े उ की मात्रा है, भूरी संख्या। हमें इसको लंबा लेना है, भूरी संख्या। दीप्त्या जय त्यपि निशामपि सोम सौम्या।
जब आप इस तरह से भक्तामर स्तोत्र को पढ़ते हैं तो भक्तामर स्तोत्र की एक लाइन में कितने अक्षर हैं, कितने बीजाक्षर हैं? चौदह बीजाक्षर हैं और एक गाथा के अंदर छप्पन बीजाक्षर हैं। जब हम छप्पन बीजाक्षर का उच्चारण करते हैं, मन मन की, मन वचन काय की शुद्धि पूर्वक हमारी पूरी बॉडी के अंदर एक कंपन होने लग जाता है, एक नया ऑरा क्रिएट होने लग जाएगा। लेकिन यदि हम भक्तामर स्तोत्र कैसे पढ़ रहे हैं, अंदर ही अंदर उच्चारण कर रहे हैं और हमें पता ही नहीं चला कि कब भक्तामर हमने फिनिश कर दिया, तो उसकी किसी भी वाइब्रेशंस के साथ हमारा कनेक्शन कभी भी नहीं हो पाएगा। तो जब भी आप भक्तामर स्तोत्र पढ़ रहे हैं, बुक लेकर पढ़ें कि छोटे ऊ की मात्रा है या बड़े ऊ की मात्रा है, छोटी ई की मात्रा है या बड़ी ई की मात्रा है, कहाँ पर बिंदी का उच्चारण क्या होगा। भक्तामर स्तोत्र को रटना नहीं है, उन वाइब्रेशंस के साथ महसूस करना है आपको कि हमारा कनेक्शन हो भी रहा है या नहीं हो रहा है। कि जैसे जो इंसान खाना खा रहा है, टीवी भी देख रहा है, फोन भी सुन रहा है, उसको पता ही नहीं चलता कि उसने कितना खा लिया। उसका ध्यान कहाँ है? टीवी देखने में है, मोबाइल फोन में है। तो ऐसा खाना खाना कोई भी इफेक्टिव नहीं है। पेट तो भर जाएगा, लेकिन उसका जो उसको बेनिफिट मिलना चाहिए था, जो विटामिन्स, जो प्रोटीन्स उसकी बॉडी में लगने चाहिए थे, उसका इफेक्ट उसको नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए जब भी आप भक्तामर स्तोत्र पढ़ें तो एक एक शब्द का उच्चारण आप देखें कि आप क्या कर रहे हैं, क्या उसका अर्थ होता है, क्या उसका मतलब है। जब इस भावना के साथ आप पढ़ेंगे तो उसका अलग ही रिजल्ट आएगा। तो अब हम वर्ड टू वर्ड अर्थ समझते हैं। शुंभत, शुंभत मीन्स शोभायान। शुंभत प्रभा, प्रभावल्ले, प्रभावल्ले मीन्स भामंडल। भूरी, भूरी मीन्स विशाल। विभा, विभा मीन्स क्रांति। विभोस्ते को हम संधि विच्छेद करेंगे। विभो मीन्स क्या होता है? ईश्वर, और ते मीन्स आपके। लोक मीन्स लोक, संसार। तय मीन्स तीन, थ्री। द्युतिमतान मीन्स क्रांतिवान का। द्युति मीन्स क्रांति को। माक्षीपंती मीन्स लजाती हुई। प्रोदत, प्रोदत मीन्स क्या होता है? उगना। दिवाकर मीन्स सूर्य। निरंतर, निरंतर मीन्स लगातार। भूरी, भूरी मीन्स अनेक। संख्या मीन्स गणना, काउंटिंग। दीप्त्या मीन्स क्रांति से। जयति मीन्स जीतता है। अपि, अपि मीन्स भी। निशा, निशा मीन्स रात्रि, नाइट। मपि मीन्स भी, और सोम मीन्स चंद्र। सौम्या मीन्स सुंदर। तो इसका क्या भावार्थ है कि हे भगवान, आपके आभा मंडल की जो चमक है इतनी अधिक है कि करोड़ों सूर्य, करोड़ों चंद्रमा एक साथ प्रकाशित हो रहे हैं, फिर भी वे आप साथ, फिर भी वे आपके सामने फीके नजर आ रहे हैं। इसलिए तीर्थंकर भगवान के समोशरण में रात और दिन का कोई भी फर्क नहीं होता है।
आश्चर्यचकित नहीं होंगे हम लोग कि एक तीर्थंकर के आभा मंडल में करोड़ों सूर्य प्रकाशमान हो जाएं? कैसे?
हमने तो एक ही सूर्य देखा है, फिर करोड़ों सूर्य कहाँ से आएंगे? किसने देखे होंगे करोड़ों सूर्य? लेकिन विज्ञान कहता है आज कि जितने हमारा सूरज है, अभी तक वैज्ञानिक और साइंटिस्ट मिलकर, पूरे विज्ञान मिलकर 50 अरब सूरजों की गणना कर चुके हैं, काउंटिंग कर चुके हैं। कितनी? 50 अरब सूरज। और वे सूरज हमारी सूरज से इतने विशाल हैं कि हमारे सूरज से एक एक लाख गुना बड़े महासूरज इस पूरे ब्रह्मांड में विद्यमान हैं। तो क्या फर्क पड़ता है कि उसमें से अगर करोड़ों सूर्य भगवान के आभा मंडल में एक वसात प्रकाशित हो जाए, भगवान का आभा मंडल करोड़ सूर्य के प्रकाश से जगमगा उठे, भगवान का आभा मंडल उन सूर्य और चंद्रमाओं से आच्छादित हो जाए, तो जिनवाणी में जो कुछ लिखा हुआ है, आचार्य मानतुंग स्वामी ने ये भक्तामर स्तोत्र के माध्यम से जो कुछ भी लिखा, वो एक एक शब्द पूर्णतः सत्य है। लेकिन अज्ञानता के कारण हम जान नहीं पाते, तो हमें लगता है कि कैसे करोड़ों सूर्य प्रकाशित हो सकते हैं। वो जब विज्ञान का कोई नाम नहीं था, तब उन्हीं मुनि महाराज ने करोड़ सूर्य की गणना करके बता दिया कि भगवान के आभा मंडल करोड़ सूर्य प्रकाशमान होते हैं। आज तो विज्ञान भी कह रहा है कि 50 अरब सूरज तो गिने जा चुके हैं और इससे आगे कितने होंगे, क्योंकि हम इससे आगे पहुंच नहीं सकते, हमारी इससे आगे जाने की लिमिट नहीं है। अद्भुत उनकी दूरदृष्टि रही होगी, अद्भुत उनकी सोच रही होगी आचार्य मानतुंग स्वामी की। आगे और समझते हैं इस काव्य के बारे में।
भगवान का जो आभा मंडल है वो इतना तेजमय है कि इतना चमत्कारी है और इतना चमक रहा है कि उसमें कि उसके सामने करोड़ों सूर्य, करोड़ों चंद्रमा भी फीके हैं। आप जो इस धरती पर सूर्य उगता है तब वो तेजमयी होता है। दोपहर का सूर्य क्या आप अपनी नंगी आंखों से देख सकते हैं? नहीं, बिना किसी मिरर के या काले चश्मे के नहीं देख सकते। क्या आप सीधे सीधे सूर्य को देख सकता है? आप में से कोई है जो देख सकता है? नहीं। क्यों? क्योंकि आपकी जो आंखें हैं वो क्या हो जाएंगी? चौंधमयी हो जाएंगी, आंखें बंद हो जाती हैं। कई बार तो आंखों की रोशनी भी जा सकती है और आंखों में से पानी भी आने लगता है। तो ये जो सूर्य चमक रहा है, लाखों गुना सूर्य की चमक है आप में, परमेश्वर भगवान के आभा मंडल में, और उसके बावजूद भी आपके आभा मंडल में किसी भी प्रकार की गर्मी नहीं है। दूसरी बात, उस चमक को करोड़ों सूर्य की चमक में बैठे हुए समोशरण में सभी जनों की जो आंखें हैं वो चौंधमयी नहीं हैं, चुंधियाती नहीं हैं। आंखों को बंद करने की आवश्यकता नहीं होती है। मतलब वहां पर जो प्रकाश है वो प्रकाश है, तीव्र है, लेकिन उसके बावजूद भी आंखों को प्रिय लगने वाला है। ये जो प्रकाश है, इसका प्रकाश आंखों के लिए हानिकारक नहीं है।
लेकिन भगवान के आभा मंडल में जो प्रकाश है वो भले ही करोड़ों सूर्यों से अधिक प्रकाशमान है। जब हमसे सूरज ही नहीं देखा जाता तो हम करोड़ों सूर्य की रोशनी कैसे देखेंगे? तो भगवान के दर्शन कैसे होने चाहिए? तो आचार्यों ने समाधान दिया है कि भगवान के भामंडल का प्रकाश जरूर करोड़ों सूर्यों से अधिक है, करोड़ों सूर्य का प्रकाश भी अधिक है, लेकिन एक सूर्य के प्रकाश को हम नहीं देख सकते। लेकिन भगवान के भामंडल को, आभा मंडल के प्रकाश को आप बड़े आराम से निहार सकते हैं। वे आपकी आंखों के लिए हानिकारक नहीं होता है। सूर्य की रोशनी तो बहुत गर्म होती है और आपने तो कहा है कि करोड़ों सूर्य की गर्मी होती है। उसके बावजूद आचार्यों ने यह भी लिखा है त्रिलोक प्रणति जो ग्रंथ में कि भगवान के समोशरण में कोई गर्मी नहीं होती है। भगवान के समोशरण में वातानुकूलित होता है, किसी को किसी भी तरह की कोई पीड़ा नहीं होती है। और कहा है कि करोड़ों चंद्रमा के समान आपके आभामंडल में रोशनी होती है। चंद्रमा क्या है? शीतलता का प्रतीक है, ठंडक का प्रतीक है। करोड़ों सूर्यों में भी कितनी ठंडक और शीतलता होती होगी। ईश्वर आदिनाथ भगवान का प्रकाश इतना निर्मल है, इतना ठंडक देने वाला है, इतना दिव्य प्रकाश है, पवित्र प्रकाश है। यह सिर्फ यह वैसा ही प्रकाश है जो सिर्फ आपके पास ही पाया जाता है और कहीं अन्यत्र इसको हम नहीं देख सकते। तो क्या आप सबको नहीं लगता कि हमारे अंदर भी एक प्रकाश है? बिल्कुल, हमारे अंदर भी प्रकाश है। जो हमारी आत्मा है उसके अंदर अपार शक्ति है, लेकिन उसको हम कैसे जागृत कर सकते हैं? भक्तामर की चैंटिंग करने से, मेडिटेशन करने से, ध्यान करने से हम अपनी आत्मा को और उज्जान्वित कर सकते हैं और प्रकाशमान कर सकते हैं। अपने आभा मंडल में छुपी हुई जितनी भी नेगेटिव ऊर्जा है, जितनी भी गंदगी है, जितनी भी नेगेटिव वेव्स हैं, उनको फिनिश कर सकते हैं।
कहते हैं भगवान के आभा मंडल के दर्शन करने से सात जन्मों का पाप नष्ट हो जाते हैं। सात जन्म कौन से? तीन पूर्व के, एक वर्तमान का और तीन भविष्य में आने वाले। सिर्फ आभा मंडल की बात की गई है कि भगवान के आभा मंडल के दर्शन करने से हमारे सात जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। तो उस त्रिलोकीनाथ के जब हम दर्शन करेंगे ऐसी मंगल भावना के साथ कि भगवान तो हमारे आभा मंडल में करोड़ों सूर्य प्रकाशमान हो रहे हैं, लेकिन आपका मुखमंडल तो उनसे भी ज़्यादा प्रकाशमान है। तो क्या हमारे अनंत भवों के संचित कर्म, प्रारब्ध कर्म, जिनको हम काट नहीं पा रहे थे, जिनको हम भोग भी नहीं पा रहे थे, जिनके कारण हम हमारा जीवन कष्ट में होता जा रहा था, ऐसे कर्म क्या प्रभु की भक्ति और दर्शन से नहीं कर सकते? अवश्य ही वो हमारे सारे कर्म, चाहे निकांचित कर्म हो चाहे संचित कर्म हो, कोई भी कर्म का प्रकृति हो, सभी कर्म हमारे स्वयं में भी क्षय हो जाते हैं जब भगवान की निर्मल भक्ति, प्रभु की भक्ति हम सच्चे हृदय से, सच्चे भक्ति भाव से करते हैं।
जैसे मानतुंग महाराज श्री ने करी, वैसे ही यदि हम भी कर सकते हैं।
हमें पता भी नहीं चलेगा कब हमारे संचित कर्मों की निर्जरा हो गई। उन्हें पता ही नहीं था कि वो क्या बोल रहे हैं हर एक श्लोक में, कोई कंप्लेन नहीं कर रहे हैं, सिर्फ भक्ति कर रहे हैं, और कब उनके कर्मों की निर्जरा हो गई पता भी नहीं चला।
जब भी कोई जीव माँ के गर्भ में आता है तो अपना एक आभा मंडल लेकर आता है। और कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कर्म उदय से कुछ माताएं बहनों को बार-बार मिसकरेज हो जाता है, गर्भपात हो जाता है। उस गर्भ की सुरक्षा के लिए, उस गर्भस्थ शिशु की रक्षा के लिए, गर्भ में जो जीव आया है उसके आभा मंडल को प्रोटेक्ट करने के लिए हम इस भक्तामर के चौंतीसवें काव्य का उच्चारण करें।
और हमने ऐसे कई सफल प्रयोग किए हैं जिनको इस तरह की इश्यूज रहते थे, प्रॉब्लम्स रहती थी, उन्होंने इस काव्य का पाठ किया और उनके, उनका प्रसव बहुत अच्छा हुआ और वो संतान आज भी बिल्कुल ठीक है, स्वस्थ हैं।
तो आप सभी भी कोई ऐसी माँ बहन आपके परिवार में, समाज में हो तो भक्तामर के चौंतीसवें काव्य का उनको अनुमोदना करें, कहें, उनसे सजेस्ट करें और बताएं कि इस काव्य को पढ़ने से नौ महीने तक संतान भी सुरक्षित होगी, उसका आभा मंडल भी बढ़ेगा और जो संतान जब नौ महीने के पश्चात जब जब इस धरा पर अवतरित होगी, जन्म लेगी, तो निश्चित ही वो अपने परिवार के लिए और समाज के लिए कल्याणकारी होगी। आपने बहुत प्रेम और शांति से सुना, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस काव्य से संबंधित अधिक जानकारी के लिए
आप हमारी वेबसाइट www.bhaktamarmantrahealing.com पर विजिट कीजिए और हमारा यूट्यूब चैनल है भक्तामर मंत्रा हीलिंग। और विशेष जानकारी या किसी क्वेश्चंस के रिगार्डिंग आप हमारे दिए हुए नंबर पर हमें कॉल कर सकते हैं और व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। और हमारा विशेष course reiki plus Bhaktamar healing plus numeric course को आप जरूर ज्वाइन कीजिए, जिससे आपके ज्ञान में भी वृद्धि होगी और जो भी आपकी लाइफ में डिस्टर्बेंसेस आए हुए हैं उनको भी आप दूर करने में सक्षम हो पाएंगे।
कोर्स की तारीख है पाँच अक्टूबर से दस अक्टूबर, जो जूम ऑनलाइन के माध्यम से सभी को पढ़ाया जाएगा। तो घर बैठे आप इस सुनहरे अवसर का फायदा जरूर उठाएं। अभी के लिए इतना ही, कल तक के लिए सादर जय जिनेंद्र, जय जिनेंद्र।